Welcome to my YouTube channel. मैं sunita Goyal cook with love में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको लौकी के पराठे बनाना बताऊंगी और साथ में रायता भी बनाऊंगी जो कि बहुत ही टेस्टी बनने वाला है और पराठे बहुत ही हेल्दी होते हैं और इजी तरीके से बन जाते हैं। तो फिर देर किस बात की, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है आटा, नॉर्मल हम रोटियाँ बनाते हैं वो आटा लिया है हमने, जिसमें चार चम्मच भर के मैंने बेसन डाला है। इससे हमारे पराठों में बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। थोड़ी सी अजवाइन डाल देते हैं हम इसमें और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक डालेंगे हम। नमक हमें थोड़ा कम ही डालना है। चार चम्मच भर के हम इसमें रिफाइंड ऑयल डाल देते हैं। ये मोयन के लिए हमें इसमें रिफाइंड ऑयल डाल देना है। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको हम। और मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और एक हम सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। डो हमारा टाइट नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। और पानी हमें एक साथ नहीं डालना है। हमेशा मैं हर वीडियो में बताती हूँ, जब भी हम डो लगाएं तो पानी का इस्तेमाल हमें थोड़ा-थोड़ा ही करना है। अगर कहीं ज़्यादा हो गया तो हमें प्रॉब्लम हो जाएगी। डो हमारा लग गया है, पाँच मिनट के लिए रेस्ट होने छोड़ दिया था। ये देखिए अच्छे से सेट हो गया, पाँच मिनट हो चुके हैं। इसको थोड़ा सा और हम मल लेते हैं और सॉफ्ट कर लेते हैं। अब हम इसको एक साइड रख देंगे। यहाँ मैंने पाँच सौ ग्राम लौकी ली है। इसको हम छीलने के बाद क्या करेंगे, कद्दूकस कर लेंगे। ये देखो बहुत ही इजी तरीके से लौकी कद्दूकस हो जाती है, ये तो आप सभी को पता है। अब हम क्या करेंगे, इसको दबा दबा के इसका पानी निकाल देते हैं। इस तरह से लेंगे हाथों में और दबाने के बाद इस तरह से इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो उसको निकाल देते हैं। अगर पानी नहीं निकालेंगे तो स्टफिंग बनाने में हमें प्रॉब्लम होगी। अगर पराठा बनाएंगे तो फिर उसका पानी जो है निकल लेगा, गीला रहेगा हमारी स्टफिंग, तो फिर अच्छे से पराठे हमारे नहीं बनेंगे। आप किसी कपड़े की सहायता से भी इसको, इसके जो एक्स्ट्रा पानी को निकाल सकते हैं, कपड़े में डाल लें। जैसे अपन पनीर बनाते हैं ना, ठीक उसी तरह से इसको हम दबा दबा के पानी को निकाल सकते हैं कपड़े की सहायता से। और सारी लौकी का हमें इसी तरह से पानी निकाल देना है। पानी को हमें फेंकना नहीं है। इस पानी का हमें इस्तेमाल अपना, अ, आटा लगाने के लिए कर सकते हैं या फिर किसी भी सब्जी वगैरह बनाने के लिए कर सकते हैं। आपकी मर्जी है कि आप इस पानी का इस्तेमाल कहाँ करना चाहते हैं। ये पानी बहुत ही हेल्दी होता है और देखा जाए तो इसको हम पी भी सकते हैं, क्योंकि ऐसे ही तो जूस भी निकाला जाता है लौकी को पीस के। हम लोगों ने कद्दूकस किया है और इसका जूस निकाल लेते हैं। तो आपकी मर्जी है आप कैसे इस, इसको इस्तेमाल करेंगे। तो ये लौकी हमारी निचोड़ ली है हमने पूरी, इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया है, ये तैयार हो गई है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। आधा चम्मच धनिया पाउडर लिया है हमने, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है और इसमें हमने कुछ हरी धनिया की पत्तियां डाल दी हैं।
ये मैंने थोड़ा सा चाट मसाला डाला है, आप इसकी जगह पे आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हम थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, इससे बहुत ही प्यारा सा कलर आने वाला है हमारी स्टफिंग का। और ये अदरक लहसुन का पेस्ट था जिसको मैंने बारीक बारीक पीस लिया था। सभी को आपस में मिक्स कर लेते हैं तो स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है। अब हम क्या करेंगे, अभी हमने इसमें नमक नहीं मिलाया है, जब हम पराठे बनाएंगे तभी हमें इसके इसमें नमक मिलाना है। तो इसमें थोड़ा सा आटा मिला देते हैं ताकि इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर हो वो भी ख़त्म हो जाए। जब हम पराठे भरेंगे ना तो इसमें कोई प्रॉब्लम ना हो। कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है कि हम स्टफिंग में आटा मिला रहे हैं, कुछ अलग से टेस्ट नहीं आता है। नमक भी डाल देना है इसमें हमें अब, क्योंकि अब हम पराठे बनाने ही जा रहे हैं। इस तरह से पेड़े लेंगे और ये देखिए इस तरह से गोल गोल घुमा लेंगे और बिल्कुल भी आटे का टेस्ट नहीं आता है हमारे पराठों में जो हमने ड्राई आटा मसाले मिलाया है। इस तरह से हमें पराठों को डस्टिंग करते हुए भर के बेल लेना है। हल्के हाथों से दबाते हुए बेलना है हमें, ज़्यादा दम लगा के नहीं बेलना है, नहीं तो ये फट जाएंगे। ये देखिए पराठा हमारा बनके तैयार हो गया है, मतलब बेल लिया हमने। अब हम इसको तल लेते हैं। तवे पे हमने डाल दिया है, गैस का फ्लेम लो रखें और अच्छे से इसकी ऑयलिंग करते हुए पराठे को हमें सेक लेना है, उलट पुलट करते हुए। बहुत ही इजी तरीके से हमारे पराठे बन जाएंगे। जो नहीं बना पाता होगा ना वो भी पराठा बना लेगा। इतना इजी तरीका है पराठे बनाने का कि कोई बच्चा भी बना ले पराठा। तो ये देखिए हमारे गोल्डन हो चुके हैं पराठे और इसी तरह से सारे पराठे बना लेना है। अब पराठे तो बन ही रहे हैं, अब हम रायता भी बना ही लेते हैं। तो यहाँ मैंने दही लिया है, इसको अच्छे से चम्मच की सहायता से फेंट लेते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा मसाला डालेंगे। ये जो मैंने मसाला है वो घर में ही बनाया है। अगर आप कमेंट करके बताएं कि इसकी रेसिपी आपको देखनी है तो आपको मैं ज़रूर बना के बताऊंगी, इसकी रेसिपी ज़रूर शेयर करूंगी। थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देते हैं और अच्छे से इसको मक मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही इजी तरीके से हमारा रायता भी बनके तैयार हो जाएगा, वो भी बहुत ही टेस्टी। अब हम इसमें थोड़ी सी बूंदी डाल देंगे। आप चाहें तो बूंदी को पानी में भिगो के, गुनगुने पानी में भिगो दें, फिर उसका पानी निकाल दें। वैसे भी बूंदी इसमें डाल सकते हैं, मैंने डायरेक्ट ही डाल दी है। अब तड़का लगा लेते हैं। तड़के के लिए मैंने ये कुल्हड़ लिया है, आप कोई दिवाली वाला दिया होता है ना उसको भी ले सकते हैं। क्या है कि इसका तड़-, इसमें तड़का लगाने का कुछ अलग ही टेस्ट होता है। जीरा हमने डाल दिया है, ऑयल गर्म हो गया था तो ये अच्छे से चटक गया है। अब हम क्या करेंगे, तड़के को अपने रायते के ऊपर डाल देते हैं। बहुत ही इजी तरीके से बहुत ही टेस्टी हमारा रायता बनके तैयार हुआ है। थोड़ा सा स्पाइसी और कर लेते हैं। इसमें थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है क्योंकि मुझे थोड़ा तीखा पसंद है।
अगर आपको तीखा पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। पराठे भी बन गए हैं, रायता भी बन गया है, तो फिर देर किस बात की, टूट पड़ते हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो ट्राई ज़रूर करिए। मेरे तरीके से रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।